Hello friends, my name is shahbaz ali and welcome to Tata Vocational Training Institute. आज मैं बताने वाला हूं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ steel making प्रोसेस के बारे में। जैसे कि आप लोगों को पता है कि मैंने एक वीडियो स्टार्ट चैनल स्टार्ट किया हूं जहां पर मैं सारे इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग के बारे में बताता हूं। Steel making प्रोसेस के बारे में आज बताऊंगा आपको स्टेप बाय स्टेप। तो अगर आपको step by step steel making process के बारे में जानकारी चाहिए तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरे अंत तक, पूरे लास्ट तक ज़रूर देखना। मुझे पता है कि आप लोगों को भी बहुत डिस्टर्बेंस होता है कि steel कैसे बनते हैं, क्या होते हैं, क्या प्रोसेस होते हैं। तो जैसे कि मैंने पढ़ा हूँ, मैं आपको बताऊँगा कि क्या होते हैं क्या नहीं होते हैं, राइट। तो स्टेप बाय स्टेप मैं बताता हूँ, राइट। चलिए स्टार्ट करते हैं। What is the steel making process? Steel making process क्या होता है? ये वो प्रोसेस होता है जहाँ पर ही हम लोग क्या करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं, पैदा करते हैं steel को। कहाँ से? आयरन और एंड स्क्रैप से, राइट। vidoes थोड़ी लंबी होने वाली है बट मैं स्टेप बाय स्टेप हर चीज़ बताऊंगा, तो प्लीज़ आप अंत तक ज़रूर देखना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बताने वाला हूँ आज। आयरन और एंड स्क्रैप, इसकी मदद से हम लोग क्या करते हैं, steel बनाते हैं। अब कैसे बनाते हैं हम लोग स्टेप बाय स्टेप जानेंगे। चलिए सबसे पहले देखिए, steel को हम लोग दो भाग में बांटते हैं। एक होता है हमारा लो एलॉय, एक होता है हमारा हाई एलॉय। steel क्या होता है? steel हमारा एलॉय होता है किसका? किसका एलॉय होता है? आयरन का प्लस कार्बन का, ठीक। ये steel का, steel क्या होता है? एलॉय होता है। लो एलॉय का मतलब क्या होता है? जिसमें परसेंटेज ऑफ कार्बन कम होता है और दूसरे भी एलिमेंट्स इसमें बहुत ही कम होते हैं। हाई एलॉय का मतलब क्या होता है? जिसमें दूसरे एलिमेंट्स ज़्यादा होते हैं, राइट। लो एलॉय को हम लोग तीन भाग में बांटे हैं। एक होते हैं लो कार्बन steel, एक होते हैं मीडियम कार्बन steel, एक होते हैं हाई कार्बन steel. और हाई एलॉय में हम लोग स्टेनलेस steel के बारे में बात करेंगे, ठीक। अब यहाँ देखिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ कि steel, सबसे पहले steel क्या होता है, ये जैसे कि मैं बताया आपको, steel क्या होता है, आयरन एंड कार्बन का एलॉय होता है। देखो फ्रेंड्स, एलॉय का मतलब होता है जहाँ पर दो से ज़्यादा एलिमेंट्स को हम लोग मिलाते हैं उसको बोलते हैं alloy, right. Combination of two और more elements is known as alloy. और steel या तो दूसरे एलॉइंग एलिमेंट्स भी कंटेन करते हैं, ठीक है।
लो एलॉय का मतलब क्या होता है, जिसमें परसेंटेज ऑफ कार्बन का जो वेट होगा वो कितना होगा, टेन परसेंट से कम होगा, राइट। लो कार्बन का मतलब क्या होता है, देखो लो कार्बन का मतलब होता है जहाँ पर zero point two five, zero point two five weight percent of carbon से कम हो, उसको हम बोलेंगे लो कार्बन। मीडियम कार्बन का मतलब क्या होता है कि हमारे पास ज़ीरो पॉइंट टू फाइव से लेकर zero point six weight percent of carbon अगर हो तो वो किस में आएगा, मीडियम कार्बन steel में। हाई कार्बन steel का मतलब क्या होता है, जहाँ पर एक कार्बन का परसेंटेज इतना हो ज़ीरो पॉइंट सिक्स से लेकर वन पॉइंट फोर तक, ठीक है। अब देखो हाई एलॉय में आता है स्टेनलेस steel. स्टेनलेस steel जहाँ पर ही दूसरे एलिमेंट्स भी प्रेजेंट होते हैं, क्रोमियम एंड निकल। क्रोमियम कितने परसेंटेज से ज़्यादा होते हैं, एलेवन परसेंट से ज़्यादा होते हैं क्रोमियम, तो वो किस में आएगा, स्टेनलेस steel, राइट। ये समझ गए आप। चलिए अब हम बात करते हैं steel बनाने का प्रोसेस क्या होता है। देखो पहले क्या करते हैं हम लोग, माइनिंग करते हैं। आप लोगों को पता होगा steel बनाने से पहले माइनिंग होता है, जहाँ पर क्या होता है कि हमारा जो अर्थ होता है, अर्थ को क्या करते हैं हम लोग, डिग करते हैं, खोदते हैं, उसमें से हम लोग आयरन ओर निकालते हैं। आयरन ओर, आयरन ओर निकालेंगे, ठीक। आयरन ओर ज़मीन से निकालते हैं माइनिंग करके। वो आयरन ओर के साथ बहुत सारे ऑक्साइड, डर्ट और दूसरे इम्प्योरिटीज़ भी मौजूद रहते हैं, प्रेजेंट रहते हैं, राइट। अब ये आयरन ओर निकालने के बाद जो हमारा पहला प्रोसेस होगा वो क्या होगा, इम्प्योरिटीज़ को आयरन ओर से निकालना। अब ये आयरन ओर क्या होते हैं, एक रॉक, पत्थर के शेप में होते हैं, पत्थर के शेप में होते हैं, इसमें बहुत सारे इम्प्योरिटीज़ रहते हैं। तो इसमें से हम क्या करते हैं, सेंटरिंग करते हैं। सेंटरिंग इसको हम क्या करते हैं, एक छोटे छोटे पीस में ब्रेक करते हैं, छोटे छोटे पीस में ब्रेक करते हैं आयरन ओर को। और ये आयरन ओर को क्या करते हैं, फिर क्रश करते हैं, किसके साथ, सैंड के साथ। सैंड के साथ क्रश करेंगे। फिर मेटल को और नॉन मेटल को क्या करते हैं, रिमूव करते हैं, किसके मदद से, मैग्नेटिक सेपरेशन से। आप यहाँ देख सकते हो मैग्नेटिक सेपरेशन से क्या करते हैं हम लोग, सेपरेट करते हैं छोटे छोटे पीस को आयरन ओर का, ठीक है। जैसे कि मैं बताया आपको, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि ये हमारा आयरन ओर ऐसे है, ये स्टेप है, फिर ये स्टेप है। क्या करते हैं कि रिमूव करते हैं डर्ट को, क्रश करते हैं सैंड के साथ, फिर सैंड को क्या करते हैं, सेपरेट करते हैं आयरन ओर से मैग्नेटिक सेपरेशन के थ्रू। समझ गए। चलिए अब बात करते हैं दूसरे स्टेज के बारे में, राइट। देखो फ्रेंड्स, दूसरा स्टेज क्या होता है, हम लोग blast furnace के बारे में जानकारी लेंगे।
ठीक है, ये blast furnace क्या होता है सबसे पहले वो जानिए। देखो blast furnace एक बहुत बड़ा क्या होता है, चैम्बर होता है या वेसल होता है, ठीक, बहुत बड़ा वेसल होता है। ये वेसल क्या चीज़ का बनता है, ब्रिक का बनता है। ये जो ब्रिक होता है वो क्या चीज़ का होता है, रिफ्रैक्टरी ब्रिक का होता है, मतलब फायर प्रूफ ब्रिक का बनता है, राइट। जैसे कि मैं आपको ये बताता हूँ, देखो यहाँ पर ही ये हमारा blast furnace है, ठीक है, ये रिफ्रैक्टरी ब्रिक का बनता है, मतलब फायर प्रूफ ब्रिक का। अगर आग लगेगा इसमें तो आग मेरा बाहर ना आ जाए या फिर जिसमें लगा रहे हैं वो खुद ना जल जाए, तो हम क्या करते हैं, फायर प्रूफ ईटा होता है, ब्रिक होता है, उससे हम लोग क्या करते हैं, ये blast furnace को बनाते हैं। अब blast furnace बनाने का मकसद क्या है, क्या तरीका, क्यों बनाते हैं? इसलिए बनाते हैं क्योंकि जो हमारा आयरन ओर है, जो हमारा आयरन ओर है सॉलिड फॉर्म में है, उसको हम क्या कर सके, लिक्विड फॉर्म में या फिर हॉट मेटल में कन्वर्ट कर सकें, समझे, ठीक है। अब ये blast furnace में हम लोग क्या-क्या डालते हैं, तो तीन चीज़ डालते हैं। एक तो हमारा आयरन ओर हो गया, दूसरा हमारा कोक हो गया, तीसरा हमारा लाइमस्टोन हो गया, ठीक। मैं आगे बताऊंगा इसके बारे में। चलिए अब देखिए जो मैं बताया कि blast furnace में हम लोग क्या-क्या डालेंगे। सबसे पहला कंपोनेंट कोक के बारे में जानेंगे, ठीक, कोक के बारे में। कोक क्या होता है फ्रेंड्स, देखो कोयला आप देखे हो, कोल, कोयला, वो क्या होता है, इसको कन्वर्ट करते हैं हम लोग कोक में जलने के लिए। कोक ओवन होता है, कोक ओवन में हम लोग क्या करते हैं, कोयला को डालते हैं। इसका जो टेम्परेचर होता है वन थाउजेंड डिग्री सेंटीग्रेड तक रहता है। इसको कन्वर्ट करते हैं किसमें, कोक में। ये हमारा क्या है, कोक है, समझे। दूसरा क्या होता है, लाइमस्टोन। देखो लाइमस्टोन क्या है, एक मेरा सेडिमेंटरी रॉक, एक पत्थर, छोटे छोटे पत्थर, छोटे छोटे गिट्टी टाइप में फॉर्म के में आते हैं। ये क्या चीज़ के बनते हैं, कैल्शियम कार्बोनेट के रहते हैं। आप यहाँ देख सकते हो ये छोटे छोटे पत्थर होते हैं, कैल्शियम कार्बोनेट के बने रहते हैं, ठीक है। तीसरा क्या है हमारा ओर, जो आयरन ओर हम निकाले हैं। अब देखो फ्रेंड्स क्या होता है कि ये हमारा blast furnace है, ये blast furnace के जो नीचे रहते हैं और ये blast furnace के ऊपर जो ऊपर वाले पार्ट जो रहते हैं वो क्या करते हैं, देखो एक चीज़ दिखाता हूँ मैं। जैसे कि ये मेरा blast furnace है, blast furnace का नीचे से हम क्या करते हैं, एक हॉट एयर पास करते हैं जहाँ पे इसका टेम्परेचर को इंक्रीज़ करता है। और यहाँ से हम लोग क्या करते हैं, ये सारा चीज़ डालते हैं, आयरन ओर डालते हैं, कैल्शियम कार्बोनेट मतलब लाइमस्टोन डालेंगे, जो हमारा कोक है वो डालेंगे। इसके अंदर डालने के बाद हम क्या करते हैं, हीट करते हैं, गर्म करते हैं। क्यों? क्योंकि इसको, इसको मेल्ट करके हम लोग एक लिक्विड फॉर्म में बनाते हैं।
समझ रहे हो आप क्या मैं बता रहा हूँ? अब देखो जैसे डालने के बाद बहुत सारा रिएक्शन होता है, जैसा ये देखो ऑक्सीजन जो है, जो हमारा ऑक्सीजन जो एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट होगा वो क्या होगा, कोक के साथ रिएक्ट करेगा और ये क्या बनाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड बनाएगा, राइट। लाइम स्टोन जो है, लाइम स्टोन क्या होता है, कैल्शियम कार्बोनेट होता है, वो किस पे टूट जाएगा, carbon dioxide and carbon monoxide में ब्रेक हो जाता है। समझे? ये रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इजी भी है, तो आप आराम से देख लेना इसे और नोट्स बना लेना आप। दूसरा में देखो आप कि जो हमारा कार्बन डाइऑक्साइड जो हवा में प्रेजेंट होगा वो फिर से कार्बन से रिएक्ट करेगा, फिर कार्बन मोनोऑक्साइड बनाता है। समझ गए? अब देखिए जो हमारा कार्बन मोनोऑक्साइड जो बनने के बाद ये क्या करेगा, आयरन ओर से रिएक्ट करता है, तो ये आयरन बनाता है जो लिक्विड फॉर्म में रहता है और कार्बन डाइऑक्साइड बना के हवा में उड़ा देता है, राइट। जो मेन इंपॉर्टेंट पार्ट है वो है मेरा कैल्शियम कार्बोनेट। ये क्या करता है, जो भी इम्प्योरिटीज़ रहते हैं ना आयरन ओर में, जैसे कि सिलिकॉन हो गया, सल्फर हो गया, ये इसके साथ रिएक्ट करते हैं और वो कैल्शियम सिलिकेट बनाते हैं। ये क्या है, ये हमारा इम्प्योरिटीज़ है, गंदगी है, ठीक। ये कैल्शियम ऑक्साइड जो है, देखो ये जो कैल्शियम ऑक्साइड है वो क्या करते हैं, फ्लक्स का तरह काम करते हैं, फ्लक्स का तरह, और ये इम्प्योरिटीज़ के साथ रिएक्ट करके वो स्लैग के फॉर्म में बना के फिर हम लोग क्या करते हैं, नीचे से निकाल देते हैं स्लैग गंदगी के फॉर्म में, राइट। अब देखो यहाँ पर ही गंदगी में निकाल दिया। अब मैंने क्या किया कि जो भी मोल्टन स्टेट में है, जो मोल्टन स्टेट में था मेरा, blast furnace से क्या करते हैं हम लोग, पिघलाने के बाद मोल्टन स्टेट हो जाता है, फिर उसको हम क्या करते हैं, एक मोल्ड्स में पोर करते हैं, फिर उसको सॉलिड फॉर्म में बनाने के बाद जो हमारा जो बनता है उसे क्या बोलते हैं, पिग आयरन। इस फॉर्म में हम क्या करते हैं, कन्वर्ट कर देते हैं उस मोल्टन मेटल को, जिसको हम क्या बोलते हैं, पिग आयरन। लेकिन फ्रेंड्स प्रॉब्लम क्या है कि पिग आयरन में कार्बन का परसेंटेज बहुत ही ज़्यादा होता है, मतलब इसमें जो कार्बन का परसेंटेज होगा 3.7 से लेकर 4.8% वेट ऑफ कार्बन रहता है, राइट। तो हमें इसे घटाना होगा। अभी कार्बन, अभी मुझे, अभी मेरा steel बना नहीं है, अभी मेरा क्या हुआ है, blast furnace से हम क्या किए हैं, जो मोल्टन स्टेट ऑफ था उसको सॉलिड फॉर्म में फिर कन्वर्ट कर दिया है। देखो जो हमारा आयरन ओर था उसको मेल्ट करिए, मेल्ट करने के बाद फिर हम क्या किए, पोर करके फिर इसको सॉलिड फॉर्म में बना। अब ये जो बनेगा वो क्या है, मेरा पिग आयरन है। पिग आयरन जो होता है वो क्या होता है, कच्चा, कच्चा क्रूड आयरन होता है। इसको हम फिर यूज़ करेंगे steel बनाने के लिए, ठीक है। अब देखो थर्ड स्टेज क्या है, अब कन्वर्ट करना स्टार्ट करेंगे हम steel बनाने के लिए, राइट।
तो दो देखो प्रोसेस दो अभी मैं बताऊंगा, दो प्रोसेस। एक तो पहला प्रोसेस होगा steel बनाने के लिए, एक basic oxygen furnace steel making है, दूसरा है electric arc furnace. Basic oxygen में क्या होता है कि ये भी क्या होता है, एक furnace होता है। ये furnace में हम लोग पिग आयरन को क्या करेंगे, डालेंगे। जो पिग आयरन जो सॉलिड फॉर्म में है इसके अंदर क्या करेंगे, डाल देंगे। प्लस जो हमारे स्क्रैप steel होते हैं इसको भी डाल देंगे। स्क्रैप मतलब जो भी बचे कुचे जो रहते हैं ना steel, इसके अंदर क्या करेंगे, डाल देंगे, राइट। कुछ लाइम भी डाल देंगे और कुछ डोलोमाइट भी डाल देंगे with the presence of oxygen. जो प्योर ऑक्सीजन रहेगा उसके प्रेजेंस में डाल देंगे। फिर इसको क्या करेंगे हम लोग, मेल्ट करेंगे। जो पिग आयरन रहेगा उसको मेल्ट करेंगे। फिर मेल्ट करने के बाद हम steel में कन्वर्ट करेंगे। कैसे, एक कंटिन्यू कास्टिंग करके, एक कंटिन्यू कास्टिंग करके। ये तो पहला पहला प्रोसेस हो गया मेरा बेसिक ऑक्सीजन furnace का। दूसरा प्रोसेस मतलब देखो इसमें जैसे मैं बताया आपको कि जो हमारा स्क्रैप होता है, स्क्रैप ऐड करते हैं पिग आयरन में ताकि जो स्क्रैप है वो रिसाइकल हो जाए। ऑक्सीजन डालते हैं और फिर इसको हम क्या करते हैं, steel में कन्वर्ट करते हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे, फाइनल कंटिन्यू कास्टिंग करते हैं। समझ गए। चलिए देखो, और दूसरा जो प्रोसेस है हमारा electric arc furnace से भी आप steel बना सकते हो, ठीक है। इसमें क्या होगा, जैसे कि हमारा ऑक्सीजन में क्या था, ऑक्सीजन ब्लास्ट steel making में क्या होता है कि आप पिग आयरन को डालोगे, steel स्क्रैप को डालोगे और फिर blast furnace में हीट करके उसको फिर मेल्ट करके एक कंटिन्यू कास्टिंग करोगे। इसमें क्या होगा कि आपका इलेक्ट्रोड होगा, ये इलेक्ट्रोड क्या होगा, गर्म होगा। जो भी हम पिग आयरन को डालें या फिर steel स्क्रैप में डालें, और इसमें रिड्यूस आयरन भी रहता है उसको भी डालेंगे इसमें, वो क्या करेगा, हीट करेगा और मोल्टन स्टेट में कन्वर्ट कर देगा। फिर यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, मोल्टन मेटल को निकालेंगे, फिर इसको हम steel बनाना स्टार्ट कर देंगे कंटिन्यू कास्टिंग करने के बाद, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अब ये देखिए कि हमारा ये लास्ट प्रोसेस है, मतलब सब कुछ बनाने के बाद ये मैं आपको एक ब्रीफ आइडिया दे दे रहा हूँ कि कैसे कैसे क्या क्या प्रोसेस होता है, राइट। जो भी मैं बताया वो सारा चीज़ इसमें ही कवर हो जाएगी, राइट। तो अभी एक चीज़ देखो, ये सारा प्रोसेस क्या होता है, एक ही बार में सारा चीज़ कंप्लीट कर देंगे हम। अभी जितने ये बताया कि steel making क्या क्या होता है क्या नहीं होता है वो सारा चीज़। अभी देखो इसमें क्या है प्रोसेस कि सिंटरिंग हो रहा है। पहला क्या है, सिंटरिंग है। अब ये सिंटरिंग का मतलब क्या होता है, जो भी आयरन और जो मेरा रहता है, एक मिनट, ओके, ठीक है, देखो ये क्या होता है, हम क्या किए, आयरन ओर को निकाले, सेंटरिंग किए। सेंटरिंग करने के बाद क्या हो रहा है, blast furnace पे जा रहा है। blast furnace के बाद हम क्या किए, पिग आयरन में कन्वर्ट कर दिए। पिग आयरन के बाद दो प्रोसेस में कन्वर्ट करने के बाद कन्वर्टर में डालें। यहाँ पर ही या तो हम electric arc furnace में डाल लेंगे या फिर ऑक्सीजन blast furnace में डालेंगे। उसके बाद क्या होगा, हमारा कंटिन्यू कास्टिंग होगा। कंटिन्यू कास्टिंग के बाद ये हमारा प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। अब प्रोडक्ट क्या क्या बनता है फ्रेंड, देखो steel में कन्वर्ट करने के बाद जो हमारा steel product है, पहला है हमारा slab, ठीक, पहला क्या है हमारा ये slab, दूसरा क्या है ब्लूम या फिर बिलेट। अब slab से क्या बनाते हैं हम लोग, कंटिन्यू कास्टिंग के बाद पहला बनाएंगे slab, दूसरा बनाएंगे ब्लूम या बिलेट। slab से हम लोग बना सकते हैं प्लेट, शीट। अब शीट कॉइल बनाएंगे, स्ट्रिप बनाएंगे, जो मेरा हॉट रोलिंग होता है, कोल्ड रोलिंग होता है, राइट। तो slab से हम लोग ये सारा प्रोडक्ट बनाएंगे, लेकिन ब्लूम और बिलेट से हम लोग ये सारा प्रोडक्ट बनाएंगे। क्या क्या बनाएंगे, वायर बनाएंगे, वायर बनाएंगे, बार बनाएंगे। ये बार दो शेप में रहता है, एक सर्कुलर शेप में रहेगा, एक मेरा स्क्वायर शेप में रहता है, राइट। रेल बनाएंगे, रेल क्या होता है, टी शेप में रहता है। रेल जो रेल पटरी होता है, देखो टी शेप में रहता है। फिर कोई प्रोफाइल या फिर स्ट्रक्चर बनाएंगे, फिर बीम बनाएंगे, राइट। तो होप आपको सब कुछ समझ आया हो, कैसे steel बनाते हैं, कैसे क्या करते हैं हर चीज़। अगर आपको समझ नहीं आया हो तो प्लीज़ कमेंट करना कि ये चीज़ समझ नहीं आया, राइट। और मैं इसका पीडीएफ भी डाल दूँगा, तो आप उसे चेक कर लेना, ठीक है। तो hope you understand all the things. Thank you.